नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Pratigya Classes के अंदर। हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे कि कंप्यूटर को पढ़ना क्यों जरूरी है, क्यों कंप्यूटर को पढ़ें हम किसी भी एग्जाम के लिए जिसमें कंप्यूटर सब्जेक्ट आने वाला हो। ठीक है, क्या होता है कि काफ़ी बार बच्चे इस सब्जेक्ट को छोड़ देते हैं क्योंकि उनको लगता है कि सब्जेक्ट काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट है। ठीक है, काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट है या फिर काफ़ी ज़्यादा लेंथी है। और सबसे ज़्यादा मैक्सिमम बच्चों को तो ऐसे देखा गया है कि वो सब्जेक्ट को लैंग्वेज के कारण छोड़ देते हैं कि यार कंप्यूटर शब्द क्या है, इंग्लिश है, इसके सब अंदर भी सब क्या है, इंग्लिश में है। ठीक है, तो इसीलिए छोड़ देते हैं। लेकिन मैं आपको बोलूंगा इस सब्जेक्ट को बिल्कुल नहीं छोड़ना है। क्यों नहीं छोड़ना है? क्योंकि सब्जेक्ट बहुत ही ज़्यादा ईजी है, बहुत ही एंटरटेनिंग सब्जेक्ट है, बहुत कुछ सिखाने वाला सब्जेक्ट है, आपको एक अच्छी चीज़ सिखाएगा, साथ साथ में आपको नंबर भी दिलवाएगा। ठीक है, इससे क्या होगा, आपके मार्क्स तो आएंगे लेकिन साथ ही साथ आपको ज्ञान भी बढ़ेगा, आपके साथ ज्ञान के लिए भी जरूरी है। और इतना ब्रॉड सिलेबस है ही नहीं, कंप्यूटर का सिलेबस बहुत ही छोटा दे रखा होता है सभी एग्जाम के लिए। ठीक है, अभी जो मैं आपको बता रहा हूँ मैक्सिमम सभी भर्ती एग्जाम के लिए, सभी भर्ती के लिए क्यों महत्वपूर्ण है कंप्यूटर सब्जेक्ट, कंप्यूटर सब्जेक्ट को कैसे पढ़ना है, क्यों पढ़ना है, कितना पढ़ना है और किस हिसाब से पढ़ना है, कितना सिलेबस हो सकता है, कुछ भर्तियों का हम एग्जाम्पल भी लेंगे। ठीक है, तो देखिए जानिए, हम देखते हैं कि कंप्यूटर पढ़ना सबसे पहले क्यों जरूरी है, ये देखते हैं। क्योंकि क्या होता है कि हमने कुछ भर्तियां देखी है लास्ट के कुछ सालों में, कुछ भर्तियां देखी है, जैसे हम मैं राजस्थान की बात करूं, राजस्थान की भर्ती परीक्षाओं की तैयारी करने वाले बच्चों के लिए जो एक बेसिक से भर्ती आती है, छोटी से छोटी भर्ती के लिए मैं नाम लेता हूं, एक राजस्थान कांस्टेबल की भर्ती आती है। किसकी है भर्ती? राजस्थान कांस्टेबल की। ठीक है, राजस्थान कांस्टेबल की जो वैकेंसी है राजस्थान पुलिस के अंदर, राजस्थान कांस्टेबल वैकेंसी अभी कुछ ही सालों पहले, जैसे दो तीन सालों पहले जो दो हज़ार उन्नीस से वैकेंसी निकलने लगी है, इस वैकेंसी के अंदर एक सब्जेक्ट डाल दिया गया कंप्यूटर। क्या डाल दिया गया? कंप्यूटर। और इस सब्जेक्ट को कैसे डाला गया कि सिलेबस के अंदर दे रखा है रीजनिंग प्लस कंप्यूटर, रीजनिंग के साथ ही कंप्यूटर डाल दिया गया। अब बच्चे जब शुरू हुए कंप्यूटर को पढ़ना स्टार्टिंग में, तो क्या हुआ कि बच्चे कुछ कंप्यूटर को छोड़ते गए और कुछ ने क्या किया कि कंप्यूटर को पढ़ा, कुछ ने छोड़ दिया कि हम तो रीजनिंग के साथ ही कंप्यूटर के कितने क्वेश्चन आएंगे, पांच सात क्वेश्चन आएंगे, हम उसको छोड़ देंगे और हम रीजनिंग को अच्छे से कर लेंगे। लेकिन उस भर्ती में जिनका सिलेक्शन हुआ उनसे मैं आपको मिलवा भी दूंगा, या आपके आसपास भी ऐसे लोग होंगे तो आप उनसे मिलिएगा, वो बोलेंगे कि हमारा अगर सिलेक्शन हुआ है तो वो एक ही सब्जेक्ट के कारण हुआ है। किसके कारण? कंप्यूटर के कारण। किस सब्जेक्ट के कारण? कंप्यूटर के कारण। अगर इस सब्जेक्ट को किसी ने पढ़ा है तो उसका सिलेक्शन हुआ है और जिसने सब्जेक्ट को छोड़ दिया था उसका सिलेक्शन नहीं हो पाया। क्यों नहीं हो पाया सिलेक्शन? क्योंकि क्या हुआ, कंप्यूटर के क्वेश्चन भी उसमें ज्यादा आए, इजी क्वेश्चन थे, बाकायदा कुछ हार्ड एंड फास्ट क्वेश्चन नहीं थे, बहुत ही इजी इजी क्वेश्चन थे, लेकिन कुछ ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए, तो जिसने छोड़ दिया उसका कंप्यूटर में सिलेक्शन नहीं हुआ, जिसने कर लिया उसका कंप्यूटर में। अब ये तो भर्ती बात होगी राजस्थान कांस्टेबल। अब मैं काफी सारी भर्तियां आपको लिख के बता दूंगा कि काफी सारी भर्तियां जिनके अंदर कंप्यूटर का एग्जाम। पहले अगर मैं बात करूं इंडिया लेवल पर जो कंप्यूटर सब्जेक्ट आता है, कंप्यूटर सब्जेक्ट, ये अगर इंडिया लेवल पर या फिर अपने पूरे नेशनल लेवल पर जो एग्जाम होते हैं उनकी बात करें तो एस एस सी के अंदर, यू पी एस सी के अंदर, यू पी एस सी के अंदर एस एस सी, एस एस सी सारे एग्जाम, भले वो क्या हो, सी एच एस एल हो, सी जी एल हो, आई कोई भी अपने कांस्टेबल का एग्जाम हो, जी डी का एग्जाम हो या फिर एम टी एस का एग्जाम हो, हर एग्जाम में कंप्यूटर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। और फिर अगर यू पी एस सी का एग्जाम हो तो उसमें भी एक या दो क्वेश्चन आपको कंप्यूटर में प्री में देखने को मिलते हैं, ठीक है। उसके अलावा भी काफी सारे एग्जाम पे, जैसे आई बी का एग्जाम है, एस एस सी का एग्जाम है, एस एस बी का एग्जाम है, आई बी का एग्जाम, इंटेलिजेंस ब्यूरो के कुछ एग्जाम्स होते हैं, ठीक है। या फिर army, navy, air force, army का जो एग्जाम होता है, आर्मी, जी डी वगैरह, ठीक है। इनके अंदर भी कंप्यूटर का सिलेबस अच्छा खासा है, दस परसेंट या दस परसेंट से ज्यादा सिलेबस आपको देखने को मिलता है। तो जिस भी एग्जाम में आपके दस परसेंट अगर सिलेबस है और उस सिलेबस को आप छोड़ के जा रहे हो तो इसका मतलब आपका कंप्यूटर में सिलेक्ट, उस एग्जाम में सिलेक्शन होना इम्पॉसिबल है, ठीक है। और दूसरा, अगर मैं राजस्थान के एग्जाम की बात करूं, जो राजस्थान में जो एग्जाम होते हैं इनकी बात करूं तो हर एग्जाम में कंप्यूटर है। जैसे पटवारी के अंदर अलग से है, पटवारी, वीडियो, वीडियो ग्राम सेवक का एग्जाम है, कांस्टेबल का एग्जाम है, एक कंप्यूटर टीचर का अलग से वैकेंसी आ गई है आपके लिए, कंप्यूटर टीचर की अलग से वैकेंसी आ गई है राजस्थान के अंदर। तो उन सभी के लिए भी क्या है, कंप्यूटर जरूरी है। तो आप कंप्यूटर को एक तरह से बोझ ना समझें, मेरा मानना है कि कंप्यूटर को आप बोझ ना समझें, कंप्यूटर को अपनाना शुरू करें। जैसे मैथमेटिक्स सबको इजी नहीं लगती है, सबको डिफिकल्ट लगती है, लेकिन हर एग्जाम में आने के कारण गणित सब लोग पढ़ने लग गए। इसलिए कंप्यूटर को अभी से आप क्या करें, एक अच्छे सब्जेक्ट को मान के अच्छे से पढ़े। कुछ माना मैंने कि कुछ टर्म्स होती है इसमें सिर्फ इंग्लिश में होती है, ठीक है, लेकिन उसको वैसे ही पढ़े जैसे आप नए सब्जेक्ट को पढ़ रहे हैं, उसको इंग्लिश में पढ़े, उसका हिंदी में ट्रांसलेशन देके उसको समझे, क्योंकि ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जो आपको पूरे में से पूरे मार्क्स, ये क्या करता है, पूरे मार्क्स दिला सकता है, आपको पूरे मार्क्स दिला सकता है एग्जाम के अंदर। जैसे आपका दस क्वेश्चन है तो दस से दस सही हो सकते हैं अगर आपने इसको पढ़ा है, क्योंकि टेक्निकल सब्जेक्ट है, ज्यादा डीप में नहीं जाता है, नॉर्मल से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आपका बेसिक नॉलेज देखा जाता है कि कंप्यूटर में कितना है, ठीक है। तो ये था कि कंप्यूटर पढ़ना क्यों जरूरी है और किस किस एग्जाम में कंप्यूटर है। अब कंप्यूटर को पढ़ना कैसे है, आपको कैसे कंप्यूटर को पढ़ोगे वो जानिए दें, ठीक है। तो आपको कंप्यूटर को कैसे पढ़ोगे कि आपको कंप्यूटर को subject wise, topic wise topics पढ़ोगे, ठीक है। जैसे हर चीज की पहले हिस्ट्री पढ़ते हैं, तो टॉपिक की बात करूं मैं टॉपिक की, तो टॉपिक में क्या होगा कि पहले हिस्ट्री पढ़ते हैं, हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर, ठीक है, पहले हिस्ट्री पढ़ते हैं, फिर उसका डेवलपमेंट पढ़ते हैं, विकास पढ़ते हैं, डेवलपमेंट, डेवलपमेंट यानी विकास पढ़ेंगे कंप्यूटर का, कि कंप्यूटर का विकास कैसे हुआ, ठीक है। उसके बाद हम इनपुट आउटपुट या फिर बोलते हैं हार्डवेयर पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? हार्डवेयर, कंप्यूटर के हार्डवेयर। फिर पढ़ेंगे हम सॉफ्टवेयर, सॉफ्टवेयर पढ़ेंगे। फिर कुछ एमएस ऑफिस जैसे पूछा जाता है, एमएस ऑफिस काफी एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं एमएस ऑफिस है तो एमएस ऑफिस पढ़ेंगे, ms word पढ़ते हैं, एमएस एक्सेल पढ़ते हैं, कहीं कहीं powerpoint भी पूछा जाता है तो वो powerpoint पे हम पढ़ते हैं एमएस ऑफिस के अंदर। फिर जो मेन पार्ट आता है वो आता है इंटरनेट। क्या आता है? इंटरनेट। तो ये बस इतने से टॉपिक है जो बेसिक कहलाते हैं, कंप्यूटर का फंडामेंटल तैयार करने के लिए काफी है। और सेलेक्टिव क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन कोई हार्ड एंड फास्ट नहीं आते, अलग से नहीं आते, सेलेक्टिव क्वेश्चन आएंगे। हम अपनी क्लास पे क्या करेंगे, आपको बाकायदा बता देंगे कि कौन कौन से क्वेश्चन आने वाले हैं, कौन से नहीं आने वाले, वो सेलेक्टिव क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं, ठीक है। तो कंप्यूटर से डरिएगा नहीं, कंप्यूटर को अच्छे से पढ़िए, कंप्यूटर को रिवाइज कीजिए, नए सब्जेक्ट की तरह अपनाइए उनको। लैंग्वेज के कारण मत डरिए, भाषा के कारण कभी किसी सब्जेक्ट से नहीं डरना चाहिए, नहीं तो आप भाषा के कारण उससे पीछे छूट जाओगे, आपका सिलेक्शन नहीं हो पाएगा, ठीक है। चलिए, तो ये हमने जाना कि कंप्यूटर को कैसे पढ़ना है, क्या क्या पढ़ना है। इसको हम डिटेल में एक लाइव क्लासेस के थ्रू, एक लाइव क्लास में हम पढ़ेंगे, सारा सिलेबस ले लेंगे, क्यों पढ़ना है, कितना पढ़ना है, सब। अभी इस वीडियो के माध्यम से हमने मोटा मोटी ये जाना है कि कंप्यूटर को पढ़ना जरूरी है, कंप्यूटर के बिना सिलेक्शन नहीं होने वाला है और कंप्यूटर काफी ज्यादा जरूरी सब्जेक्ट है किसी भी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हो, ठीक है। चलिए, तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो को लाइक शेयर करें, Pratigya Classes के जरूर जुड़े। धन्यवाद।